SEOs के लिए गूगल अपडेट से भी ज़्यादा भयानक और डरावना क्या होता है? हैक्ड वेबसाइट। इस तरह के हज़ारों लाखों यूआरएल वेबसाइट के साथ चिपक जाना और Google search रिजल्ट्स में दिखाई देना, आपकी वेबसाइट की इमेज की धज्जियां उड़ जाती हैं और आप वेबसाइट को धो मांज के सही तो कर लेते हैं, लेकिन फिर भी ये यूआरएल्स गूगल से नहीं हटते हैं। आज के वीडियो में हम malware attack, Japanese keyword attack या किसी भी और टाइप के जादू टोने के बाद आपकी वेबसाइट पर जो स्पैम यूआरएल दिखाई देने लगते हैं आपकी वेबसाइट के साथ सर्च रिजल्ट्स पेज में, उन्हें हटाने का यूनिक तरीका देखेंगे साइट मैप से। Hello everyone, I am Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net और आज के वीडियो में हम हैक हुई वेबसाइट की इज्जत वापस ला रहे हैं। इस वीडियो के टॉपिक का आइडिया मुझे एक्चुअली में आया अनअकैडमी कोर्स की क्लास से। हम लोग साइट मैप के बारे में डिस्कस कर रहे थे और मुझे याद आया कि साइट मैप के जरिए हम एक प्रॉब्लम भी सॉल्व कर सकते हैं हैकिंग से रिलेटेड। सो क्लास के जो स्टूडेंट ये वीडियो देख रहे हैं वो थोड़ा सा डिसअपॉइंट हो सकते हैं, आप लोगों ने ऑलरेडी ये सब कुछ सुना हुआ है, आपको वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। नाउ एक और छोटा सा अनाउंसमेंट है, अगले सैटरडे यानी कि 27 अगस्त की रात 9 से 10 के बीच में हम एक लाइव सेशन करेंगे एंड I am hoping कि आप लोग उस लाइव सेशन को ज्वाइन जरूर करेंगे। ये पहला लाइव सेशन होगा इस चैनल का। हम लोग बात करेंगे Local SEO के ऊपर, जीएमबी की रैंकिंग प्रॉब्लम्स के ऊपर। अभी अभी गूगल माई बिजनेस का स्मार्टफोन ऐप बंद हो गया है, कैसे आप अपनी लिस्टिंग को मैनेज कर सकते हैं, कैसे आप डैशबोर्ड के बिना अपनी लिस्टिंग को मैनेज कर सकते हैं, क्या रैंकिंग प्रॉब्लम्स होती हैं, अगर आपकी लिस्टिंग सस्पेंडेड है तो उससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स को हम डिस्कस करेंगे इस लाइव क्लास में। सो आई होप कि आप ज्वाइन करेंगे 27 अगस्त को रात को 9 से 10 के बीच में। नाउ आज के वीडियो में हम वेबसाइट से मैलवेयर रिमूव करने के बारे में बात नहीं करेंगे। मैलवेयर या वायरस हटाने का प्रोसेस वेबसाइट के प्लेटफॉर्म के बेस पर डिपेंड करता है, अलग-अलग होता है। बट एक बार जब आप वेबसाइट को क्लीन कर लेते हैं या रीइंस्टॉल कर लेते हैं, रिफ्रेश कर लेते हैं कंप्लीटली, तो भी सर्च रिजल्ट्स पेज से आपके डोमेन पर ये जो जिब्रिश जंक यूआरएल्स इनकी साढ़े सात ही लगी हुई है, ये नहीं उतरती है। इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। यहाँ एक बड़ा कंफ्यूजन ये होता है कि वो स्पैम यूआरएल्स या पेजेस आपकी वेबसाइट पर है नहीं, तो उनके लिए आप क्या कर सकते हैं? ना तो आप रीडायरेक्ट कर सकते हैं, ना नो इंडेक्स लगा सकते हैं, आखिर किया क्या जाए? तो इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व कैसे करेंगे? साइट मैप से। पहले मैं थ्योरी एक्सप्लेन करूंगा थोड़ी सी और इसके बाद में ये सारे स्टेप्स आपको करके भी दिखाऊंगा। सो आप सब SEOs हैं, आपको पता है कि जब हम किसी साइट मैप फाइल को Google search कंसोल में सबमिट करते हैं तो गूगल उन्हें क्रॉल करता है, उन सारे यूआरएल्स को क्रॉल करता है। आज नहीं करेगा, कल करेगा, परसों करेगा, बट क्रॉल जरूर करेगा। इसी वीकनेस का हम फायदा उठाएंगे आज। आपकी वेबसाइट के लिए जितने भी स्पैम यूआरएल्स आ रहे हैं उनकी लिस्ट हम बनाएंगे। लिस्ट कैसे बनाएंगे? आप Google search कंसोल की कवरेज रिपोर्ट से लिस्ट बना सकते हैं। Google search console dashboard में कवरेज रिपोर्ट पर आपको जाना होगा और फिर यहाँ इस ग्राफ के नीचे view data about indexed pages button पर क्लिक करिए। फिर यहाँ इस डाउनलोड बटन पर क्लिक करिए। आपको गूगल स्प्रेडशीट, एक्सेल और सीएसवी में से किसी भी एक फॉर्मेट को सेलेक्ट करना होगा और इसके बाद आप डाटा को डाउनलोड कर लेंगे। एंड इस फाइल को आप ओपन करिए और फिर टेबल शीट में आपको आना होगा, सेकंड नंबर की शीट है।
यहाँ पर आपको उन यूआरएल्स की लिस्ट मिलेगी जो गूगल आपकी वेबसाइट के लिए, आपके डोमेन के लिए रजिस्टर कर रहा है। इस लिस्ट को ध्यान से देखिए और अपने सही यूआरएल्स को इस टेबल में से हटा दीजिए। सिर्फ उन्हीं यूआरएल्स को आपको इस टेबल में बचा के रखना है जिन्हें आप हटाना चाहते हैं। ओके, स्पैम वाले यूआरएल्स यहाँ पर सिर्फ रहेंगे। वैसे ये यूआरएल्स की लिस्ट अगर आपको सर्च कंसोल में सही से नहीं मिल रही है तो आप सर्च रिजल्ट्स पेज से भी निकाल सकते हैं। आप site colon website URL function से अपनी वेबसाइट के सारे इंडेक्स जो यूआरएल हैं जो सर्च रिजल्ट्स पेज में गूगल रजिस्टर कर रहा है उनको आप निकाल सकते हैं सर्च रिजल्ट्स पेज में। और फिर SERP से यूआरएल एक्सट्रैक्ट करने वाले काफ़ी सारे टूल्स और स्क्रिप्ट अवेलेबल होते हैं। मैं एक अच्छे ट्यूटोरियल का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस फ्री की यूटिलिटी को यूज़ करके आप अपने सारे के सारे यूआरएल्स की लिस्ट को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। आ, किसी भी यूटिलिटी को आप यूज़ करिए, बट अपने यूआरएल्स की लिस्ट को निकालने के बाद आपको इस तरह से शीट में पेस्ट करना है और जो भी आपके अच्छे यूआरएल्स हैं उन्हें आपको इस लिस्ट में से हटा देना है। ओके, नाउ अब जो आपके पास ख़राब स्पैम यूआरएल्स की लिस्ट है उसे कॉपी करिए और फिर एक नोटपैड में पेस्ट कर दीजिए। ओके, नॉर्मली आपको पेस्ट करना है ताकि हर यूआरएल एक नई लिस्ट में हो। ओके, नॉर्मल नोटपैड फाइल में आपने पेस्ट कर दिया और फिर इस फाइल को आप सेव करेंगे डॉट टी एक्स टी फॉर्मेट में। मैं नाम देता हूँ spam dash U R L dot T X T, ठीक है, टी एक्स टी फॉर्मेट में ही सेव करना है, याद रखिएगा। नाउ इस टी एक्स टी फाइल को आपको अपने होस्टिंग अकाउंट में जाकर, फाइल मैनेजर में जाकर रूट फोल्डर में ही डाल देना है। लेट्स से कि हमारी सैंपल वेबसाइट जिसके लिए हम ये सारा प्रोसीजर कर रहे हैं उसका यूआरएल है लर्न टुडे डॉट वन। इसी के रूट फोल्डर में हम डालेंगे तो इस फाइल का यूआरएल क्या हो जाएगा, learn today dot one slash spam dash U R L dot T X T. ठीक है, एक बार इस यूआरएल को विजिट करके हम देख लेते हैं कि ये फाइल सही से ओपन हो रही है नहीं हो रही है, सब कुछ बढ़िया है। ओके, नाउ अब जाते हैं गूगल सर्च कंसोल डैशबोर्ड में और अब जाएंगे आप साइट मैप टैब पे। यहां पर हम अपनी डॉट टी एक्स टी फाइल का यूआरएल पेस्ट कर देंगे। कोई हैरान तो नहीं हो रहा है, because Google T X T format में भी साइट मैप को एक्सेप्ट करता है। एक्सएमएल फॉर्मेट फेवरेट है, okay, but dot T X T format भी चल जाता है, गूगल की गाइडलाइन अपनी है ना। जब आप ये site map T X T file submit कर देंगे तो गूगल इन यूआरएल्स को विजिट करेगा और बिकॉज ये यूआरएल्स आपकी वेबसाइट पर अब है नहीं तो गूगल इन सारे यूआरएल्स के लिए 404 एरर देना शुरू कर देगा और अपनी इंडेक्स से इन यूआरएल्स को हटा देगा, बिकॉज गूगल बॉट ने अभी आपके सारे स्पैम यूआरएल्स को क्रॉल किया है, कोई भी यूआरएल उसे मिला नहीं है रियली में, इसलिए वो सारे यूआरएल सर्च रिजल्ट्स पेज से अपने आप छूमंतर हो जाएंगे। हो गया काम आपका। नाउ कुछ दिन वेट करिए और जब आपके सारे स्पैम पेजेस SERP से हट जाएं तो फिर वापस आइए साइट मैप पेज में और इस T X T site map file पर आइए और फिर यहाँ टॉप में 3 डॉट्स पर क्लिक करिए और इसके बाद आपको रिमूव साइट मैप बटन पर क्लिक कर देना है। स्पैम यूआरएल्स का ये जो साइट मैप है ये अपने आप आपके डैशबोर्ड से डिलीट हो जाएगा। ऑल्सो अपनी होस्टिंग में जाकर रूट फोल्डर से आप इस टी एक्स टी फाइल को भी हटा दीजिए। तो इस तरह से एक बहुत सी छोटी चीज से, साइट मैप से आप अपनी इतनी बड़ी प्रॉब्लम को, हैक्ड यूआरएल्स वाली जो प्रॉब्लम है उसको खत्म कर सकते हैं। वैसे अगर आपके पास इस स्पेसिफिक इशू पर कोई यूनिक एक्सपीरियंस है, क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari for Amit Tiwari dot net and I will see you next time. Take care.